एक बार की बात है, आंचल नाम की एक लड़की थी जिसे सोशल मीडिया पर Reels बनाने का बड़ा शौक था। आंचल जब देखो तब नई लोकेशंस ढूंढती और वहां जाकर Reels बनाने लगती। आंचल के घर वाले भी आंचल की इस आदत से परेशान थे। आंचल की माँ एक दिन उसे कहती है, देखना आंचल, एक दिन ये जहां देखो वहां रील बनाने की तेरी आदत और हमेशा फोन में लगे रहने की आदत तुम्हें बहुत भारी पड़ेगी। तुम्हें अपनी पढ़ाई में ज्यादा दिमाग लगाना चाहिए। माँ के साथ पापा भी कहते हैं,
हाँ बेटा, तुम्हारा कॉलेज भी अब तो खत्म होने वाला है। कुछ सोचा है आगे क्या करना है? हम्म, या बस Reels ही बनाती रहोगी जिंदगी भर?
पर आंचल किसी की एक नहीं सुनती और Reels बनाने में ही लगी रहती है। एक बार की बात है, आंचल को अपने एक दोस्त से एक नई लोकेशन का पता चलता है। अरे आंचल, तुम्हें पता है वो उस Bhootiya बिल्डिंग के बारे में जो अपने कॉलेज के पास है? प्रिया है ना प्रिया, उसने वहां जाकर रील बनाई और उसकी Reels पर हजारों व्यूज आए। ओहो, ऐसा क्या? फिर मैं भला प्रिया से पीछे क्यों रहूं, मैं भी जाऊंगी वहां। फिर क्या था, आंचल अगले ही दिन अपना मोबाइल उठाती है और अच्छे से तैयार होकर पहुंच जाती है उस बिल्डिंग में। वाह, क्या लोकेशन है, यहाँ तो रील बनाने में मजा ही आ जाएगा। रिया जल्दी से अपना फोन खोलती है और उसमें गाना बजाती है। तेरे वास्ते फलक से मैं चांद लाऊंगा, सोलह सत्रह सितारे संग बांध लाऊंगा। गाना बजने पर आंचल फोन के कैमरे के सामने नाचने लगती है, पर तभी उसे कैमरे में अपने पीछे एक औरत दिखाई देती है और आंचल डर जाती है। आंचल कैमरा बंद कर देती है और पीछे देखती है। उसके सामने एक चुड़ैल खड़ी थी। अरे कौन हो तुम? मैं? <laughs> तुम मुझसे पूछ रही है कि कौन हूं मैं? <laughs> अरे मैं चुड़ैल हूं और आज के बाद तू भी मेरी तरह चुड़ैल बन जाएगी। <laughs> अरे ये ये क्या कह रही हो तुम? प्लीज मुझे जाने दो प्लीज। आज के बाद मैं कभी यहाँ आकर रील नहीं बनाऊंगी। यहाँ आना तो दूर, मैं कहीं भी दोबारा रील ही नहीं बनाऊंगी। <laughs> नहीं, अब मैं तुझे माफ नहीं करूंगी। अब तो तू मेरे हाथों मरेगी। वैसे मरने से पहले एक बात तो बता, ये रील क्या होता है? अरे रील रील तो हम फोन में बनाते हैं और इसे बनाने में बड़ा मजा आता है। ऐसे फोन में गाना बजता है और हमें इसके सामने नाचना होता है बस। <laughs> ओ, वीडियो की बात कर रही है तू? हाँ हाँ मुझे पता है। वैसे जब मैं जिंदा थी तब मैं भी बहुत फोन चलाती थी और वीडियोस बनाती थी, पर फिर मैं मर गई और मैं कभी दोबारा वीडियो नहीं बना पाई और मेरा फेमस होने का सपना सपना ही रह गया। अरे तो उससे क्या, तुम तो चुड़ैल हो। मेरा मतलब तुम चुड़ैल हो, इसे अपनी कमजोरी नहीं अपनी ताकत समझो। मतलब अगर तुम अभी भी Reels बनाओ तो बहुत लोग तुम्हें देखेंगे, क्योंकि तुम कोई आम इंसान नहीं बल्कि एक भूत हो। है? पर मुझे ये सब स्मार्टफोन्स चलाने नहीं आते। अरे उससे क्या हुआ, अगर तुम मुझे यहाँ से जिंदा जाने दो तो उसके बदले में मैं तुम्हें फोन चलाना सिखा दूंगी और Reels बनाना भी। अच्छा, वो सब तो ठीक है, पर मेरे पास तो फोन भी नहीं है ना। लगता है तुम्हें मारकर मुझे तुम्हारा फोन ही लेना पड़ेगा। अरे नहीं नहीं, ये मरने की बातें क्यों कर रही हो? तुम ऐसे ही ये ले लो मेरा फोन, लो रख लो। <laughs> चल ठीक है, चल अब मुझे इसे चलाना सिखा दे, फिर तू जा सकती है। <laughs> ठीक है, ये लो। ऐसे ही आंचल चुड़ैल को मोबाइल चलाना और Reels बनाना अच्छे से सिखा देती है और फिर उससे कहती है, <laughs> अच्छा चलो अब मैं चलती हूँ। हाँ बाय बाय, बाय बाय चुड़ैल। रुक जा, कहाँ जा रही है अभी? अभी एक बहुत जरूरी काम बचा है। <laughs> वो क्या चुड़ैल जी? इतना कहकर चुड़ैल आंचल को मार देती है। आंचल मरते मरते चुड़ैल से कहती है, ये तुमने क्या किया, मुझे धोखा दिया, तुमने मुझे मार दिया। <laughs> तो तुझे क्या लगा मैं तुझे छोड़ दूंगी? अरे मैं चुड़ैल हूँ, कोई साधु संत जैसी अच्छी नहीं जो तुझे बख्श दूंगी। <laughs> आंचल मर जाती है और चुड़ैल लग जाती है आंचल का फोन लेकर Reels बनाने में। वाह, अब आएगा ना मजा, अब बनाऊंगी खूब सारी Reels और हो जाऊंगी मैं भी पॉपुलर। चुड़ैल खूब सारे गानों पर Reels बनाती है। झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में, झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में, झुमका गिरा झुमका गिरा झुमका गिरा, हाय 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 झुमका गिरा रे। और चुड़ैल फोन के सामने खड़ी होकर नाचने लगती है। वो बहुत सारी Reels बनाकर अपलोड कर देती है। उसे इस सब में बड़ा मजा आ रहा था। वाह वाह, मजा ही आ गया, अब तो मैं बिल्कुल भी बोर नहीं होंगी। चुड़ैल रील पर रील बनाती है और उसे अपलोड करती रहती है। वो रोज किसी गाने पर रील बनाती और फोन में उसे अपलोड कर देती है। मैं अंडे शंडे खाता हूँ तेरे लिए, मैं बाइक पे आता हूँ तेरे लिए, सितनोटा सुनती है गाने ले ले पॉन्स का, बारह लड़के साथ घूमे तेरा बॉयफ्रेंड कौन सा। ऐसे ही चलता रहता है। धीमे धीमे बहुत लोग चुड़ैल की Reels देखने लगते हैं और चुड़ैल मशहूर हो जाती है। वाह, अब तो मैं इतनी मशहूर हो गई हूँ, पूरे दस हजार फॉलोअर्स है मेरे। <laughs> अब इतने फैंस का क्या करूँ मैं। <laughs> एक दिन उस बिल्डिंग में चुड़ैल का इंटरव्यू लेने दो रिपोर्टर आते हैं। एक का नाम था हरी और दूसरे का नाम था श्याम। हरी बिल्डिंग में आकर कहता है,
चुड़ैल, अरे ओ फेमस रीलर चुड़ैल, कहाँ हो तुम?
हम दोनों तुम्हारा इंटरव्यू लेने आए हैं। आखिर तुम सोशल मीडिया पर इतनी पॉपुलर जो हो। <laughs> अपने फैंस को अपने बारे में बताओगी नहीं?
चुड़ैल जब दोनों की ये बातें सुनती है तो वो उनके सामने आ जाती है। हाँ, तो क्या काम है तुम दोनों को?
<laughs> मतलब तुम सच में चुड़ैल हो? वैसे हम ये जानना चाहते थे कि तुम सच में एक चुड़ैल हो या इंसान जिसने चुड़ैल का गेटअप कर रखा है व्यूज़ पाने के लिए।
अरे मैं असली चुड़ैल हूँ, एकदम असली।
ओहो, ये तो बड़ी अच्छी बात है। असल में अगर तुम फ्रॉड नहीं हो ना तो हम तुम्हारा इंटरव्यू टीवी पर दिखाना चाहेंगे। वो लोग तुम्हें इतना पसंद करते हैं ना, इसलिए।
ओहो <laughs> जरूर जरूर, मैं तैयार हूँ, ले लो मेरा इंटरव्यू। मैं असली चुड़ैल ही हूँ, कोई फ्रॉड नहीं।
हाँ हाँ तो चलो शुरू करते हैं फिर। क्यों?
श्याम और हरी मिलकर एक कैमरा सेट कर देते हैं और रियल चुड़ैल से सवाल पूछने लगते हैं।
तो चुड़ैल जी, आपको रीलर बनने की क्यों और कैसे सूझी?
<laughs> वो एक दिन यहाँ एक लड़की आई थी, वो Reels बना रही थी, मैंने उसे मार दिया और उसका फोन छीन लिया और तब से मैं Reels बनाने लगी। हरी थोड़ा सकपका कर बोलता है।
ओह अच्छा, वैसे क्या आप अपना वो पॉपुलर डांस हमें अभी यहाँ दिखा सकती हैं?
अभी यहाँ? <laughs> वो मैं थोड़ी शर्मीली हूँ, पर बिल्कुल मैं कोशिश कर सकती हूँ। हरी और श्याम गाना बजा देते हैं और चुड़ैल नाचने लगती है। सितनो तो सुनती है गाने ले ले पौंस का, बारह लड़के साथ घूमे तेरा बॉयफ्रेंड कौन सा कौन सा।
बस बस चुड़ैल जी, अब एक आखिरी सवाल।
अच्छा वो क्या?
वो हमें ना हमारे व्यूअर्स को ये यकीन दिलाना है कि आप चुड़ैल ही हैं, तो क्यों ना आप हमें हवा में उड़कर या ऐसा कुछ करके दिखाएं जिससे हमें ये यकीन हो जाए कि आप सच में चुड़ैल हैं।
बस इतनी सी बात, लो अभी दिखाती हूँ। इतना कहकर चुड़ैल उन दोनों को उड़कर दिखाती है।
वाह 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 वाह, अब तो हम सच में मान गए कि आप ही चुड़ैल हैं। क्यों हरी?
हाँ हाँ बिल्कुल श्याम,
तो हरी शुरू करें।
जरूर।
क्या शुरू करने की बात कर रहे हो तुम दोनों? श्याम अपने बैग से एक हॉर्न निकालता है और उसे जोर से बजाता है। हॉर्न बजाने के कुछ ही देर बाद बहुत सारे लोग दौड़कर बिल्डिंग के अंदर आ जाते हैं। उनके हाथ में बहुत से डंडे और रस्सियां थीं। अरे अरे, ये सब क्या हो रहा है?
<laughs> ये सब हमारा प्लान था, ये पता करने का कि तुम सचमुच चुड़ैल हो या कोई फ्रॉड। और अब जब हम जान ही गए हैं कि तुम चुड़ैल हो, तो हम तुम्हें पकड़कर कैद कर लेंगे और तुमसे अपने चैनल पर Reels बनवाएंगे, जिससे हमारा बहुत फायदा होगा। <laughs>
है इतना बड़ा धोखा? ये तुमने अच्छा नहीं किया। मैं तुम्हें मैं तुम्हें जान से मार दूँगी।
जरा देखो तो इसकी अकड़ अभी गई नहीं। रुक, तुझे अभी बताते हैं।
पर इससे पहले चुड़ैल कुछ कर पाती, वो दोनों लोग मिलकर चुड़ैल को पीटने लगते हैं। आ, आ, बचाओ बचाओ!
आज एक चुड़ैल खुद को इंसानों से बचाने के लिए चिल्ला रही है। वाह वाह।
चुड़ैल खुद से कहती है, बाप रे बाप, ये तो बहुत गड़बड़ हो गई है। मुझे यहाँ से जल्द से जल्द भागना पड़ेगा, वरना आज मेरी खैर नहीं। किसी तरह से चुड़ैल वहाँ से भागती है और उसके सर से Reels बनाने का ख्याल हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाता है।